कुंभ होता है, जिसे देसी भाषा में कंधा या कांध कहा जाता है। अंग्रेजी में इसे हम्प कहते हैं। इसके कुंभ के अंदर सूर्य केतु नाड़ी होती है। वैदिक विज्ञान के अनुसार कहा जाता है, सूर्य केतु नाड़ी बाहरी वातावरण से आवश्यक औषधीय पदार्थों को ग्रहण कर उन्हें दुग्ध, मूत्र और गोबर में उत्पन्न करती है, जो अधिक से अधिक पौष्टिक, गुणकारी एवं उपयोगी सिद्ध होते हैं। इस नाड़ी की वजह से देसी गाय के मूत्र में तांबा और दूध घी में स्वर्ण लवण पाए जाते हैं, जिसके कारण देसी गाय का दूध, घी और मक्खन सुनहरे रंग का होता है। सूर्य केतु नाड़ी से निम्न प्रकार के पदार्थों की उपलब्धि गाय के दूध में होती है, जैसे छह प्रकार के विटामिन्स, आठ प्रकार के प्रोटीन्स, पच्चीस प्रकार के खनिज, इक्कीस प्रकार के अमीनो एसिड, चार प्रकार के फास्फोरस और दो प्रकार के ग्लूकोज इत्यादि। ये सूर्य केतु नाड़ी सौर मंडल के सूर्य, चंद्रमा तथा ब्रह्मांड के सभी चमकते या टिमटिमाते तारों, ग्रहों, उपग्रहों की ऊर्जाओं तथा प्रकाश की किरणों को ग्रहण करके गाय को प्रदान करती है, जिसके कारण देसी गाय से दूध, दही, घी, मूत्र एवं गोबर जैसे अत्यधिक लाभकारी पदार्थ प्राप्त होते हैं। ये कुंभ अथवा कांध या कंधा तथा सूर्य केतु नाड़ी विदेशी नस्ल की गायों में बिल्कुल नहीं पाए जाते हैं। इनकी पीठ सपाट होती है। देसी गाय की गर्दन के नीचे लटकी नर्म एवं कोमल त्वचा होती है, जिसे गल कंबल कहते हैं। ये गल कंबल गाय को अत्यधिक तापमान से बचाती है। गाय तथा गाय द्वारा उत्पादित पदार्थों में प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाती है। ये गल कंबल विदेशी गायों में नहीं पाया जाता है, जिसके कारण उनके अंदर गाय तथा गाय द्वारा उत्पादित पदार्थों में प्रतिरोधक क्षमता न्यूनतम या शून्य के बराबर होती है।